हेलो एवरिवन आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लाश 12 की पॉलिटिकल साइंस चैप्टर 4 थे हमारा सत्ता के नयकेंद्र यानि की न्यू सेंटर पावर देखे बच्चे इस चैप्टर को कम्प्लीट मैंने बनाया हुआ है पिछले 2-3 साल में भी बनाया हुआ है और इस साल भी बनाया हुआ है पहले आप थेहोरी वाली वीडियो देखिए इस चैप्टर की उसे समझी अच्छे से उसके बाद आप इस वीडियो को देखो इसमें मैं केवल important question डिसकस करूँगा इसमें मैं short question भी discuss करूँगा और जो long question बनते वो भी discuss करूँगा तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखना है जो भी question आपको बताये जारे है वो सारे अपने दिमांग में बिठा लो क्योंकि question वहां से आएंगे important question है मेरा नाम है सतंदर परताप और आप मुझे इस्टाग्राम पर follow कर सकते हैं एक लवे study point यह मेरा user name है वहां पर अगर आपको कुछ पूछना हो message करना हो तो आप मुझे यहां पर message कर सकते हैं इस्टाग्राम पर टाइम निकाल के आपको reply करने का प्रयास करूँगा तो सुधू करते हैं सबसे पहला question आपके सामने है कि सत्ता के जो नए कंद्र इससे क्या भी पराए यानि कि क्या मतलब है इसका सत्ता के नए केंद्र ठीक हो सकता है ऐसे ही कुशन आपसे पूछ ले तो देखते हैं देखे क्या हुआ जैसे ही शीतियुद की समापती हुई यानि की बात करेंगर हम 1991 जब सोव्यत उनियन खतम हो जाता है तो पहले क्या था आपको पता है कि दो महाशक्तियां थी एक USA था एक USSR था 1991 के बाद जब USSR खतम हो जाता है तो ऐसे में एक मात्र महाशक्ति बसता है USA तो ऐसे में यह लगता है कि USA जो है हर मामले में सबसे ज़्यादा ताकतवर हो चाहिए वो टेक्नलोजी के मामले में हो आर्थिक शक्ति के रूप में हो ठीक है बड़ी अर्थविवस्ता है सैने मामले में देखोगे हर मामले में USA जो है काफी आ गया है तो ऐसे में यह लगता था कि क्या अब पूरी दुनिया में केवल USA का ही वर्चस वो बना रहेगा या कोई तो ऐसा होगा जो USA को कही न कहीं चुनोती दे सके क्योंकि USSR तो खतम हो चुका है अब उसके बाद क्या कोई चुनोती दे सकता है तो ऐसे में कुछ संगठन और कुछ देश जिनके अंदर ऐसी शमता है कि वो USA को कहीं न कहीं किसी न किसी मामले में कहीं न कहीं मतलब उनके लिए एक विकल्प बन सकते हैं तो उसी को हम सत्ता के विकल्पिक केंदर के रूप में जानते हैं तो आई होप आपको इतनी सी स्टोरी में समझ में आ गया होगा आप समझते हैं शीत यूत के बाद विश्व के सामने कुछ ऐसे संगटन और ऐसे प्रभावसाली बनकर सामने आये हैं जिससे पश्ट होने लगा है कि ये संगटन और देश अमेरिका की जो एक दुरुवेता यानि कि आपको पता है कि अमेरिका एक मात्र ताकतवर बचा था तो कहीं न कहीं वर्चस हो था यानि विश्व एक दुरुवे हो चुका था जहां पर केवल एक ही महाशक्ति थी जो कि USA थी तो ऐसे में अमेरिका की जो एक दुरुवेता है इसके सामने कुछ ऐसे संगटन और कुछ देश हैं जो विकल्प बन सकते हैं लग सकता है कि इन में वो शमता है त इसके बाद इसपश्ट हो गया कि राजनीतिक और आर्थिक सत्ता के ने केंद्र कुछ हद तक अमेरिका के परभुतों को कम कर सकते हैं अब सीधा सीधा USA को चुनौती तो नहीं दे सकते हैं वो देश और वो संगटन लेकिन हां उसके प्रभाव को कुछ हद तक कम जरूर कर सकते हैं यानि सीमित कर सकते हैं तो इसी को हम सत्ता के ने केंद्र के रूप में देखते हैं तब आपके सामने ये कोश्टन आ जाएगा कि बहीं बताईए कि वो संगटन और वो देश आखिर हैं कौन से आप ये सोच सकते हो तो वो भी मैं आपको बताऊंगा लेकिन इससे एक और कोश्टन देखो कोश्टन है कि सत्ता के ने केंद्र के रूप में किने देखा जाता है ठीक है उसी का पार्ट है ये तो कुछ संगटन और कुछ देश ऐसे हैं जो प्रभावसाली बनकर रूप रहे हैं जिनको देखकर ऐसा लगता है कई नगई अमेरिका की ताकत के आगे अमेरिका की प्रभुत हो के आगे एक विकल्प बन सकते हैं इनको हम सत्ता के ने केंद्र या फिर सत्ता के वेकल्पिक केंद्र के रूप में देख सकते हैं तो अब देखिए वो संगटन कौन से और वो देश कौन से ठीक है तो पहले मैं देश की बात कर लेता हूँ उसके बाद संगठन की बात करूँगा, तो देखिए देश में आ जाएगा भारत, भारत में उस शमता है, रूस, जापान, चाइना, इजराइल, दक्षिन कोरिया, इन देशों का ऐसा माना जाता है, कहीं न कहीं है, या यूस से के, जो डॉमिनेंस है, उसका यूस से का है, जो कि पेपर में बहुत पूछा जाता है, मार्शल योजना से क्या भी पर आए है, देखिए क्या हुआ था, जो सेकंड वर्ल्ड वर खतम हुआ था, यानि 1945 में, इसके बाद क्या हुआ था, सबसे जादा जो नुकसान हुआ था, यूरोप को हुआ था, यूरोप को बह यूरोप की अर्थवयस्ता को पुनर गठन करने के लिए बहुत जबर्दस मदद करी थी, इसी को मार्शल योजना के नाम से जानते हैं, ठीक है, बहुत यह आसान कोशन है, सेकंड वर्ल्ड वर के बाद, अमेरिका के द्वारा पुनर गठन करने के लिए, क्योंकि बहुत उसको मार्शल योजना कहते हैं, यह आपके टू मार्श के कोशन में आएगा पेपर में, तो इंपोर्टेंट है, याद रखिए, नेक्स्ट कोशन आपके सामने है, कि यूरोपिया आर्थिक सायोग संगटन की स्थापन कब की गई, ठीक है, तो 1948 में मार्शल योजना के तह थी, यूरोपिया आर्थिक सायोग संगटन जो था, यह बनाया गया था, और इसके माद्य हम से, देखो, नाम से यह आपको बता लग जाएगा, यूरोपिया मतलब यूरोप के देशों के लिए, आर्थिक मतलब आर्थिक सायोग, यानि आर्थिक रूप से सायोग, पैसो स से संबंदित सहयोग के लिए संगठन बनाए गया मोड़ा मोड़ा आपको समझ में आ जाएगा ये बात आप ध्यान रखोंगे तो कभी भूलोगे नहीं तो देखो 1948 में मार्सल योजना के तहत यूरोपय आर्थिक सहयोग संगठन की स्थापना की गई इसके माध्यम से पस्चिमी यूरोप के देशों को आर्थिक मदद की गई ये एक ऐसा मंच बन गया जिसके माध्यम से पस्चिमी यूरोप के देशों ने व्यापार आर्थिक मामलों में दूसरे की मदद करनी सुरू की, ठीक है, तो बहुत ही आसान है, यहाँ पे अगर केवल इतना पूचे कब की गई, तो 9048 में की गई, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा डेटेल में बता दिया है, ताकि आपको याद रहे हैं, अगला कोशन देखिए, कि यूरोपिय परिस्त के स्थ योग, इसके बाद है कि यूरोपिय है, जो आर्थिक समुदाय है, यह कब बना, तो यह 1957 में यूरोपिय है, आर्थिक समुदाय जो था, इसका गठन हुआ था, ठीक है, next question है कि यूरोपे संग की स्थापना कब हुई थी एक लिए तो यूरोपे संग जो था ये 1992 में बना था और मॉच्टिट संदी एक हुई थी इसके द्वारा ये यूरोपे संग का गठन किया गया था next question है कि यूरोपे संग के विसेष्था बताओ यह आपके paper में बहुत ज़ादा आता है most important question है इसको बिलकुल दिमाग में बिठाओ यह पूछा जा सकता है यूरोपे संग की विशेषता की है यूरोपे संग जो है यूरोप के देशों का संगटन है इस्थापना 1992 में हुई थी पहले तो यह एक आर्थिक संगटन की रूप में काम करता था लेकिन बाद में यह एक राजनेतिक संगटन की तरह काम करने लगा यानि कि सुरू में यह आर्थिक सेयोग वाली संस्ता थी बाद में राजनेतिक संस्ता का रूप ले लिया असने ये एक विसाल राष्टर की तरह काम करने लगा इसके पास अपना जंडा है अपना गान है स्थापना दिवस है और अपनी मुद्रा है 2016 में ये दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यस्ता थी जिसका GDP जो है वो 17,000 अरब डॉलर अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखे मान लिजे आपके बास old NCRT है तो उसमें आपको यहाँ अगडे जो है अलग मिलेंगे याद रखना लेटेस्ट वाली NCRT को डाउनलोड करो इसके बाद क्या है कि यूरोपे संकी मुद्रा जो है यूरो बहुत powerful मुद्रा मानो यह अमेरिका अमेरिका का जो डॉलर है जो दुनिया में सबसे ज़्यादा जो व्यापार किया जाता है वो डॉलर को ही मेन बना के किया जाता है तो यह अमेरिकी डॉलर के लिए भी कहीना कहीं यूरो मुद्रक उसके प्रभुत के लिए खत्रा बन सकती है विश्व व्यापार में अगर हम बात करें तो जो यूरोपे संगेस की हिस्सेदारी जो है अमेरिका से भी तीन गुना जादा है और जो यूरोपे संगेस की आर्थिक शक्ति का प्रभाव यूरोप में शिया में अफ्रीका में इन देशों में भी देखने को मिलता है विश्व व्यापार संगटन के अंदर भी इनका महत्वपून रोल है और इनका एक सदस्य देश फ्रांस सुरक्षा परिसत का इस्थाई सदस्य अब यहां पर एक चीज ध्यान लखिए ओल्ड बुक है तो वहां पर आ संब्सक्राइब आप उसकती समपन देश है यह आते हैं तो यह कि अधर में आता है जाड़ा से ज्यादा फौर मार्ट में आएगा या उर्प सर्च करो गृप मिल जाएगा अब बात करते हैं proposition की किbenा जो है वो बताइए ये पेपर में कई बार आ जाता है तो यूरोपे संग्स कि कम्या क्या नजर आई है कि एनकी सबकी अड़की अलग विदेश नीती और रक्षा नीती है तो कई बार क्या हुता है इनके बीच में क्लैस हो जाता यानि कई बार यह दूसरे के खिलाफ हो जाते हैं कभी किसी के विचारा अलग हैं किसी दूसरे के विचारा अलग हैं किसी मुद्दे पर अलग अलग जो इनके देश हैं इनकी विचारधारा अलग भी हो जाती है example आपके सामने है कि इराग पर आपको पता है अमेरिका ने हमला किया था तो ऐसे में बिर्टेन जो था वो साथ था यानि बिर्टेन ने USA का साथ दिया था हमले में लेकिन यूरोपे संका ही देश है बिर्टेन और यूरोपे ही संका देश है जर्मनी और फ्रांक ये इस हमले क के खिलाफ थे तो यहां पर आपको दिख रही है ना कहीं ना कहीं इनकी विदेश नहीं थी और इनके बीच में ताल मेल आपको देखने को नहीं मिल रहा यह इसके एक कमजोरी है कि इसके अंदर इतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि यह सभी को एक साथ संतुष्ट कर दे अब देखो आगे के पॉइंट यूरोप के कुछ हिस्सेव में यूरो मुद्रा को मानने से इंकार भी किया गया है और नाराजगी भी देखने को मिली है जो यूरो मुद्रा है तो कुछ नहीं उसको मानने से पूछ लेते हैं बताईए यूरोपी संग के वो कौन से देश हैं जिन्होंने मौश्टिट संदी या फिर यूरोपीय मुद्रा यूरो को मानने से इंकार कर दिया तो उसमें आता है डैनमार्क और स्वीडन का नाम ठीक है यूरोपी संग के कई सदसे देश अमेरिकी अलग हो चुका है ये भी एक कमजोर पॉइंट इवान लो कि बिटेन उससे अलग हो गया फिर यूरोपी संग ने दोजार तीन में अपना सम्विदान बनाने का भी प्रयास किया था लेकिन क्या हो गया उसमें आसफल हो गया तो ये भी एक पॉइंट हो जाएगा नेक्स कोशन पे चलते हैं यूरोपängen संगे गठण के उद्देश बताओ यूरोपे संग क्या जो गठण हुआ वो क्या उद्देश लेकर उआ तो इसमें यह हुआ कि एक समान विदेश, नीती और सुरक्षा, नीती क्या तक ये आंत्रिक, मामलो, ततर, नयाय से जुड़े मामलों में एक दूसरे का सहयोग करेंगे ये सोच के इसका गटन हुआ था एक समान मुद्रा का चलन यानि यूरोपे देश में एक ही मुद्रा चलाएंगे जो की यूरो होगा जिसे इनको लाब हो सके ठीक है तो ये भी point है फिर वीजा मुक्त आवागमन हो सके इनके बीच में जो यूरोपे देश हैं एक दूसरे के देश में आवागमन कर सके बिना वीजा बिना परमीसन के तो ये भी इसका एक उद्देश शिता है इसको बनाने का एक उद्देश शिता Next question है कि आसियान जो है इसकी स्थापना की गई थी इस्थापना के समय इसमें पांच देश थे इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलिपिन, सिंगपूर, थाइलेंड यानि जब इस्थापना हुई थी उस समय में इसमें पांच देश थे लेकिन बाद में इसमें पांच देश और शामिल ह तो टोटल कितने होगे 10 होगे तो बाद में कौन से शामिल होए तो ब्रुनेज, दारुसलाम, वियतनाम, लाओस, म्यामार और कमबोडिया ये भी शामिल होगे तो इसकी सदसे संक्या 10 होगे तो सब कुछ आपको इसके बारे में बता दिया है कुछ भी पूछे आप बता दो क कभी स्थाफ ना होई आप बोलो 1967 में स्टार्टिंग में कितने देश थे तो आप बोलो 5 कौन से देश थे इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलिपिन, सिंगापूर, थाइलेंड बात में कौन से जुड़े बुरिन, दारुसलाम, वियतनाम, लाओस, म्यामार, कमबोडिया कौन के बीच में आर्थिक विकास को तेज किया जाए, दूसरा उद्देश है कि आसियान के द्वारा सामाजिक और सांस्किर्तिक विकास भी हासिल किया जाए, फिर कानून का शासन हो और यूनो के नियमों का पालन करके छेत्रे सांतियों और स्थाहितों को बढ़ावा दिया ज जो काम करने का तरीका है, उसी को आशियान सैली कहते है, ठीक है, तो क्या है ये, आशियान का काम करने का तरीका है कि अनौपचारिक टकराओ रहित सयोगात्मक मेल मिलाब का नया उदारन पेस करके आशियान ने बहुत नाम कमाया, इसी को आशियान सैली के नाम से जाना जा जाता है कि अनौपचारिक रोप से काम करते हैं बिना किसी टक्राओं के काम करते हैं एक दूसरे के साथ सयोग, आत्मक, मेल मिलाव वाले रिलेसन हैं इनके देशों के बीच में तो इसी से काफी नाम कमाया है आशियान ने इसी को आशियान शैली कहा जाता है चुक है नेक्ष्ट कोशन है कि आसियान समुदाय के परमुक तीन इस्तम बताईए यह बहुत जाता पेपर में आता है तो आसियान के तीन मुक के इस्तम है जैसे कि आसियान सुरक्षा समुदाय याद रखो दूसरे आसियान आर्थिक समुदाय और आसियान सामाजिक सांस्कृतिक काम है यानि सुरक्ष समुदाय का काम है सुरक्षा आर्थिक समुदाय का आर्थिक चीजों को बढ़ावा देना और सामजिक सांस्कृतिक का वो अब मैं इसमें थोड़ा सापको explain करके दिखा देता हूँ यहां पर देखो एक एक लाइन में explain है पता लग रहा है कि इसका उद्देश है कि आसियान देशों के बीच में साजा बाजार हो सके ठीक है ताकि एक दूसरे के साथ व्यापार हो उत्पादन आधार तयार करना और सामाजिक आर्थिक विकास करना ठीक है ये इसका उत्देश है तीसरा है सामाजिक सांस्कृतिक समूदा है इसका उद्देश है कि आसियान के जो देश है इनके बीच में टकराओ की जगा बादचीत और सांस्कृतिक और सामाजिक जो सामाजिकता है उसको बढ़ावा मिल सके ठीक है Next question है इसका उद्देश है कि आसियान के देश है जो इन देशों की सुरक्षा और विदेश नीती के बीच में तालमेल बनिया रहे है इसी के लिए आसियान छेत्रे मंच को बनाया गया था अगला question है कि वर्तमान समय में आसियान का महतो उपियोगिता और प्रासंगिता पे चर्चा करो यह आपके supporting material का question है और यह paper में बहुत ज़्यादा पूछा जाने का chances का क्योंकि ऐसे question language को घुमा के पूछे भी जा चुके है पहले भी तो देखें अगर वर्तमान समय में देखें तो आसियान की मौझूदा जो आर्थिक शक्ती है वो खास दोर से भारत और चीन जैसी तेजी से विक्सित होने वाले एशियाई देशों के साथ व्यापार और निवेश के मामले में परदर्शित होती है आसियान क्या है कि इसमें निवेश, श्रम और सेवाओं के मामले में मुक्त व्यापार छेतर बनाने पर भी इसने ध्यान दिया है आसियान ने अपने देशों के साथ तो व्यापार कराई है साथ में जो हमारे जो दक्षिनेस याई देश हैं तो भारत ने एक नीति बनाए थी फूर्व की ओर चलो या इसका मतलब ये था कि जित भारत जो है दक्षिन एशियाई देश है और यह जो आसियानी है दक्षिन पूर्वे एशियाई देश है यानि हमने यह कहा था कि हम दक्षिन पूर्वे एशियाई देशों के साथ व्यापार बढ़ाएंगे तो भारत ने ऐसे में इसके जो दो सदस्य देश है सिंगापूर और Thailand इनके साथ मुक्ते वियापार का समजोता भी किया और अन्यों से भी हमारे वियापार चल रहे ह। 2009 में भारत ने आखियान के साथ मुक्ते वियापार समझोता किया जो कि एक जन्मरी 2010 लागू है. ठीक है यह बता दिया आपको. आसियान की जो असली ताकत है वो है इसके सदसे देसों में सहभागी सदसें में और बाकि जो गैर छेतरे संगटन जो है इनके बीच निरंतर यह क्या गरते हैly परामर्स चलता है समबाद चलता है इसलिए यही इनकी असली ताकत है आशियान जो ए एशिया का एक मात्र ऐसा संगटन है जो एशियाई देशों और विश्व शक्तियों को राजनेतिक और सुरक्षा मामलों पे चर्चा के लिए मन चुपलब्त कराता है और दूसरा आशियान के एक खास बात यह है कि आशियान के यहां पे जो देशों के बीच में जो विवाद थे छित्री विवाद वो इन्होंने बात चीज से सुलजा भी लिए तो जो की बहुत ही अच्छी बात है इसके बात किया है कि हाली में भारत की जो प्रदान मंत्रिय है उन्होंने आशियान देशों की यात्रा की और विविन छेत्रों में सेयोग बढ़ाने के लिए समझोते किये पूर्व की और देखो की नीती के स्थान पे अब उन्होंने एक्ट इस्ट पॉलिसी की जो नया कॉंसेप्ट है वो सामने रखा और इसी के अंतरगत वर्ष 2018 के गड़तंत्र दिवस समारों में आशियान के जो देश है उसकी जो राष्ट अद्यक्षा है उनको हमने अतिती की रोप में उनको इन्वाइट किया था अपने देश में ठीक है 2018 में सिंगापुर में 33 सम्मेलन जो हुआ था आस्यान सिकर सम्मेलन उसमें नरेंद्र मोधी जी ने भाग लिया था 2019 में नरेंद्र मोधी ने बैंकोक में आयोजी जो सिकर सम्मेलन हुआ था उसमें भाग लि और नेक्स्ट की स्थापना कब हुई तो सार्क की स्थापना हुई थी, दिसमबर 1985 में, खिकले का सदस्य भारत भी है, ठीक है, तो सार्क की स्थापना की समयाच में साथ देश थे, और भारत, पाकिस्तान, बंगलादेश, नेपाल, भूटान, माल्दीव, शीलंका, अफगान इस्तान इसमें बाद में शामिल हुआ तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखने हैं अगला कुशन है कि सार्क के उद्देशन Daxin Eishayya के देसों में जनता के विकास और जीवन इस तर को सुधार लाना ये इसका उद्देश है यहां कि जंता को आत्म निर्बर बनाना, आर्थिक विकास करना, सांस्किर्तिक और सामाजिक विकास करना, आपसी सहियों को बढ़ावा देना, आपसी विवादों को बाचीत के जरिये निप्टारा करवाना, और आपसी विश्वास बढ़ा कर व्यापार को बढ़ावा देना ये सारी चीज़े क्या है इसके उद्देश ये है नेक्ष्ट है कि ये पूछा जा सकते है पेपर में important है कि सार्क जो है एक आसफल संगटने जैसा क्यों हुआ आप देखोगे यूरोपे संग भी सफल है आसियान भी सफल है लेकिन सार्क क्यु वहां सफल हो गया बिरिक्स कोgio billion सफल मान सकते हैं लेकिन सारक सफल नहीं हुआ क्यूं इसके भीचे रीजन यह है कि इसके जो सदस्य देसरें से इनकी बीच में आपसे विवाद है भारत का पाकिस्तान के साथ बारत का शेलंका के साथ हो जाता है पाकिस्तान का बंगलादेश के साथ विवाद है यानि आपस में कहीं विवाद है तो इसके कारण ये सफल नहीं है दूसरा क्या है कि आपसी व्यापार में भी इनकी कमी है भारत पाकिस्तान संगर्स इसका एक महत्पून कारण है और फिर आतंकवा वियाद हैं इनमें एक्ता नहीं है और आपसी विवादों को बात्चीत के जर नहीं सुल जाया जैसे कि अपने हैं कि ऐस्दर्द ने तो सुल जा लिया लेकिन जो सार्क है यह नहीं सुल जा तो इसलिए पहले ये ब्रिक कहलाता था तो ब्रिक्स दुनिया की उबरती अर्थ व्यस्ताओं वाले देसों का एक संग है इसमें ब्राजील रूस भारत चीन दक्षिन अफ्रीका शामिल है वर्तमान में ब्रिक्स पांच देसों का संगटन है और इसकी सुरवात हुई कि 2006 में इसका पहला संमेलन 2009 में हुआ था और प्रारम में इसकी सदस्य संक्या चार थी क्योंकि इसमें पहले साउथ अफ्रीका नहीं था बाद में इसमें क्या हुआ साउथ अफ्रीका भी इसमें जुड़ गया तो इसकी सदस्य संक्या पांच हो गई इसके उद्देश के ये भी पूछते हैं तो ब्रिक्स का मुखे उद्देश है अपनी अर्थविवस्ता को उभारना अंतराष्टी अर्थविवस्ता और अपनी आर्थी की स्थिति में सुधार लाना इसके जो सदस्ते देश है इनके बीच में जो अर्थविवस्ता है उसको बढ़ावा दिया जाए जैसे फिर प्रता रष्ट की अन्तरिक नीती जो है उसमे समानता यह वेत्रिक सदस्ते देशों के बीच में सयोग हो तो ये सब इसके उद्देशे हैं कि आप को सौट कोशन पर भी quería कोने नगे खर रहे हैं कि भार्रत और चिन का युद गभभ हुआ था आप सब जॉन करांति ये 1962 में चाइना के द्वारा टैक हुआ था इक्षिण हळी पेफर में आता है कि चाइना की करांति कब वूई थी नेतिर्तों में अपना ही थी अगला कुशन है कि भारत और चीन के स्वरी यह स्लाइड जो है वो दो बार हो गई है अगले पे चलते हैं अगला कुशन है चीन में कब और किसके द्वारा चार छेत्रों में आधुनी करन का प्रस्ताओ दिया था ठीक है तो चाओ एन लाई चीन के द्वारा यह प्रस्ताओ दिया गया था जिसमें किर्षी उद्योक सेना विज्जान और टकनलोजी इन चार छेत्रों में क्या था आधुनी करण के प्रस्ताओ थे नेक्स्ट है कि चीन ने खेती का निजी करन कब किया था नैंटी-टी-टू में नीजी करन कर दिया उद्योक का निजी करन कब किया था 1998 में किया था पेपर में आते हैं यह कोशन इसलिए यहां पर रखें चाइना जो है वह विश्वयापार संगठन यानि डबलू टी ओ जो है इसका इसमें कब शामिल हुआ था तो 2001 में चाइना इसमें शामिल हुआ था नेच्ट है भारत और बीच में सीमा विवाद है जम्मू कश्मीर में अकसाई चीन वाला हिस्सा और अरुणाचल प्रदेश के कुछ हिस्से को लेकर विवाद है चीन ने तिब्बत को हडप लिया जिससे की दलाई लामा ने भारत में शरण मांगे और भारत ने उनको शरण दे दी इसकी वज़ पंचसील समझोते को नहीं मान रहा है उसका उलंग अनकर ठीक है तो कुश्चन निभी आ जाता है कि बताएगा पंचसीद समझोता जो है यह कब हुआ धा ऐसे पूछ सकते हैं या फिर ये ऐसे पूछ सकते हैं कि बताई ये पंचितिल दम्जोते में कौन सी पांच मुख्य बाते हैं तो दें कि ये एक दूसरे की छेत्रिया खंड़ता और प्रभुसत्ता जो है उसका सम्मान करना ये इसका पॉइंट है एक दूसरे पर आक्रमन ना करना यानि भारत और चीन एक दूसरे की छेत्रिया खंड़ता और प्रभुसत्ता का समान करेंगे एक दूसरे पर आक्रमन ना करेंगे और एक दूसरे के आंधरेक मामलों में हस्त छेप भी नहीं करेंगे ये भी है समानता और शांती पूर्वक्स है अस्तित्व ये कुछ पांच बाते है अगला कोशन है कि दुनिया का एकलोता यहूदी देश कौन सा है तो इजराइल है और सोव्य संग का उतरादिकारी किसे बनाया था रूस को तो सोव्य संग की जो UNSC यानि United Nation Security Council की जो seat है सुरक्षा परिस्द की जो seat है पर्मनेंट वो रूस को मिल गई थी ठीक है इसलिए रूस को वीटो पावर मिल गई थी तो सोव्य संग का उतरादिकारी कौन हो जाएगा रूस हो जाएगा अब एक कुशन है आपके सामने यहाँ पर typing की mistake है मैं यहाँ पर type , लिक देता हूँ ठीक है almighty दक्षिन कोरिया की राभद क्या है आप इसका answer मुझे देंगे कॉमेंट में और एक और जवाब आप देंगे comment में कि जो भी आप देंगे answer इसका वो अपना नाम जरूर लिख देना ठीक है नाम लिख के bracket में answer लिख देना अपना ताकि मैं उसे देख के समझ भाऊंँ तो मिलते हैं फिर आपसे next वीडियो में thanks for watching सभी को जै हिंद जै भारत